राहुल टॉक यूट्यूब चनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कर औल पे सेलेट कीजिए राहुल टॉक के वीडियोज को देखने के लिए नमस्कार दोस्तो दोस्तो यह important setting वाटसप का हर किसी को set करना चाहिए तो इसके लिए सबसे पहले वाटसप को ओपन करने के बाद उपर का three dot को touch करेंगे वो setting में जाएंगे वहाँ पर जो chat से उस chat का option को touch करते ही नीचे में आप देख सकते हैं chat backup है उस chat backup को touch कर लेंगे और यहाँ पर अपना email id को डाल देना है आपका जो भी email id बना हुआ है उस email id को डाल देना है तो यहाँ पर जैसे कि मेरा email id डाला हुआ है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह आप email id डाल सकते हैं तो additional account से मैं आपको बता रहा हूँ add account लेकिन अभी मेरा नहीं होगा क्योंकि इसमें मेरा 4-5 email id समय इसमें login किया हुआ है इसलिए अगर आप अपना फोन में करेंगे तो वहाँ पर सायद हो सकता आपका फोन में ऐसे तो आप जब फोन को install करते हैं तो उसी समय यह दे देता है कि आपका email id के साथ login करना है number के साथ अगर आप अभी भी नहीं किये तो इसको कर लिजएए इसका advantage बहुत जादा है दोस्तो मेरा जैसे के आपर देक सकते हैं कि मेरा login किया हुआ है इसलिए अभी login नहीं हो रही है तो अगर आप नहीं किये हैं तो आप कर लिजए इसमें advantages यह है कि जब भी आपका phone से आपका WhatsApp अनिस्टल हो जाता है और फिर दुबारा आप जब इंस्टल करते हैं तो recovery होने में मदद होती है और आपका WhatsApp को कोई और use नहीं कर सकता है आपका phone पर ही message आएगा आपका phone number पर या फिर आपके email ID पर तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो next वीडियो के लिए राहुल टॉक को सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि इसमें हमेजा वीडियो अच्छी अच्छी अप्लोड होते रहती है I hope you like this video Thank you